तो बच्चों हम लोग जो है आज discussion करने वाले हैं जैसा कि part 1 जा चुगा है ठीक है वीडियो जो बच्चे नहीं देख सकते हैं mathematics में 1 से 20 तक का discussion हो गया है अभी 20 से अभी और part 2 जो है उसमें discussion करना बाकी है ठीक है यह जो है reasoning का section है जिसमें हम लोग देखेंगे reasoning के section में जो है अभी जो है test series में हम लोग यह बच्चे ध्यान दे फूर लेंज की test series नहीं है अभी weekly test चल रहा है निमसेट के test series 4 online offline दोनों test series चल रही है जो बच्चे classes कर रहे हैं batch 23 और 24 के लिए ठीक है तो उन बच्चों की test series start हो गई है classes start हो गई है ठीक है इसमें reasoning का portion यह ध्यान दे मैं discussion कराने से पहले एक चीज़ confirm कर देना चाहरा हूं जो बच्चे नए हैं वो सोचेंगे की reasoning का portion यही आता है इसलिए confused नहीं हो बिल्कुल यह जो पेपर है उसमें syllabus जो decide किया गया है अभी weekly test चल रहा है ठीक है full length की बिल्कुल test series नहीं है बच्चे अगर paper करेंगे तो confused नहीं ह लगा है अभी तक ठीक है उसी पर टेस्ट रिज बन रहा है ठीक है जैसे alphabet बच्चों को पढ़ा दिया गया तो अलफावेड से questions है missing term से question है बच्चों को ठीक है और यहां पर inserting missing character मतलब तीन जगह से question है तीन जगह से question पुछे जाएंगे alphabet से question पूछे गए हैं ठीक है missing character से question पूछे गहें inserting missing characters और इसमें बच्चों जो है missing numbers या wrong numbers के question जो पूछे जाते हैं आप तन देखें उस्ते question आया हुए है जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे reasoning के topic बढ़ते जाएंगे computer अभी basic fundamental computer है जिसका उसका भी discussion करा दिया जाएगा basic question जो याद करने वाले question उस type question computer में भी है लेकिन next time में क्योंगी test series 1,2,3 मिया इसे ही basic fundamental computer थे लेकिन अब जो है test series में binary से start हो जाएंगे questions देना binary conversion gray code क्या होता है ठीक है transistor क्या होता है और उसमें related hexa to test meal compliment की सब सारे questions दिये जाएंगे बच्चों को ठीक एक एक करके जैसे जैसे test series आगे cure बढ़ता जाएगा वाजसे वैसे syllabus जो है बढ़ता जाएगा और उसी according जो है test series जो है syllabus होता जाएगे ठीक है तो बिल्कुल बच्चे जो नए बच्चे है जो इस वीडियो को देख रहे हैं बिल्कुल confusion नहीं होगे कि निम्सक के syllabus में सब्सक्राइब आते हैं ठीक आभी जो यह weekly test चल रहा है फूर लेंग के प्रसंद किया है ठीक है इसलिए पेपर में जो है अभी 60 का चल रहा है पेपर आगे जाके 120 हो जाएगा त्यक्तन 4 में डिवाइड हो जाएगा ठीक है तो यह बच्चों पहला question हम लोग देखेंगे पहला question हम लोग का अलफाबेट से question दिया गया है O-P-R-S-T-U-V-T-U-P-W-E ठीक है J-I-K-L यहाँ पर ध्यान देना बच्चों यहाँ पर अब यहां से ऐसे question को लगाते समय हमने एक logic बताया था बच्चों को class में वो चीजे दिमांग बैठा ले ऐसे question को लगाते समय पहले इसमें और इसमें यह जो है यहां तक की चीजों में क्या relation है यह relation तुमको समझ में आ गया कि यह relation क्या है तो इसमें जो आने वाला है वही relation यहां पर लगेगा कोई नया relation नहीं लगेगा तो सबसे पहला काम क्या करना है बच्चों को कि इसमें जो relation है वो फोजना है ठीक है जो अलफा बेट में सबसे पहले question पढ़ने से पहले तुमको वन से 26 तक अलफा बेट दिमांग में होना चाहिए backward डारेक्शन फारवर्ड डारेक्शन हाफ बैकवर्ड हाफ फारवर्ड सारे डारेक्शन जो है यह जो हाफ करके हैं वो सब दिमांग में फिट होना चाहिए हर अलफा बेट का position क्या होता है वो मालूम होने चाहिए backward डारेक्शन फारवर्ड डारेक्शन हाफ बैकवर्ड हाफ पारवर्ड यह जम दिमांग मोना चाहिए यह question बहुत फास्ट लगे अब relation लगाते समय बच्चे ध्यान दे question में अब पहला लेटर यहां से क्या मिला है Q, Q का T के साथ कैसा relation है, P का U के साथ कैसा relation है, R का W के साथ कैसा relation है, S का B के साथ कैसा relation है, यह जैसा relation यह बनाने वाला है, यह जैसा भी relation बनाएगा, वैसा ही relation यह भी बनाने वाला, कुछ नया relation नहीं बनाएगा, बिल्कुल एक दम ध्यान देंगे ऐसे alphabet question में, जैसा इधर वाला relation बनाएगा, वैसा relation भी यह भी बनाने वाला है, कुछ नया relation भादने बनाएगा तो फो क्यों से जब भच्छों हम लोग क्या रहे हैं यहां से कि यहुछ से जब करना पढ़ना पढ़ना प्लस थी ठीक है आप देख लो पीस से जब हम लोग जो है यू के तरफ जा रहे हैं बच्चों कितना एड करोगती मिलेगा अलफाबेट दिमाग में जितना फास तुमको याद रहेगा दिमाग में अलफाबेट का पोजिशन उतना ही जल्दी तुम क इतने भी बच्चों कितना पर मिलेगा फाइप मिलेगा ठीक है और इतने भी बच्चों कितना पर मिलने वाला है हिन मिलने लगा कितना प्लस थी इसका मतलब हो गया प्लस थी प्लस फाइप प्लस फाइप प्लस थी ठीक है यही लाजिक चलने वाली है क्या लाजिक चलने व वालई है तो अब आगे जो है कोशन क्या मिला जे आई जे आई के एल अब इसका बच्चों को relation डूढना है कि जे का plus 3 relation जाए जे प्लस 3 आगे जाएगा जैसे 3 प्लस 3 आगे जाएगा चेक करो कौन साओं पोजिसidal आने वला है जे में PLUS 3 जोड़ोगे बच्चों क्या आ जाएगा YM आ जाएगा YM आ गیा अब AI में बच्चों PLUS 5 जोड़ेंगे क्या आने वला है देख लो AI में PLUS 5 जोड़ेंगे k में plus 5 जोड़ेंगे ठीक है और यहां पर फिन yal में कितना जोड़ने वाले है plus 3 जोड़ने वाले है फिन yal में कितना जोड़ने वाले है plus 3 तो आप एड़ से देखो ऐसे एड़ करते जाओ m, n, p, o m, यहां पर बच्चो n मिलेगा यहाँ पर क्या मिलेगा hau हमको क्या मिल गया यह मिल गया तो बच्चों को ध्यान है M and P.U. कौन सा option बच्चों correct जा रहा है तो अल्फा ये question बच्चों एक दम ध्यान से देखना अल्फा बेड कोर्षन बहुत आसान होते हैं ठीक है कोई जरूर 2 पाया कोई ब्रक्रेद सबसे नहीं जरूरिब एक Wizard अगर कहीं बिघे करना के सबसे प्रक्रेथ करना है जूरूर किन घाइक घकले यहां पर इनसे मिला गया इंज मॉल आगया कुष नम् कि कैसे निकालेंगे अगर question आगे आता है तो फिर हम बताएंगे ठीक कभी कभी डेज्ट में में लगता है जो हर concept उसमें लग जाता है दूसरा अगर तुमको question में gaping देखना है अगर gaping बहुत कम है तो इसमें दो तीन चीजे question में missing के स्क्वाइर को लगाते समय स्क्वाइर करना क्यूब करना जो है कांसेट जो है एडिसन के कांसेट पर आता है ठीक है डिफ्रेंस सा कंसेट लगाओगे तब वहां पर आएगा और और फिन पर दिवीजन के भी कांसेट पर आता है ठीक है फिन मल्टिप्लायर स्रीज चलने ल तूरू कर देना एक्जाम में ठीक है अगर देखना डिफ्रेंश जदा है ता कोई बात नहीं अगर पर बहुत कर जदा नहीं है तो टिफ्रेंश निकालो टिफ्रेंश इतना जलदी निकालो कि आप देखो कि चुरीज उतना ही आतान आपको मिलने लगेगा अगर इसमें से अगर question आपको नहीं आता बनाते कोई बात नहीं कोई question नहीं आता है ये question कोई बात नहीं आप देखो कि बहुत ज़्यादा difference नहीं है 1 4, 1 5 3, ध्यान देंगे बचे 1 8 9, 1 8 9, 2 1 4 अब यहाँ पे क्या लगने वाला बच्चो ध्यान दो 1 0 4 से 1 5 3, 1 0 4 से 1 5 3, 1 5 3 से 1 8 9, 1 8 9 से 2 1 4 2 1 4 से बच्चो next क्या मिलेगा ठीक है यही हम लोगों देखना है अब इसमें देख लो difference कितना मिला देखो अब इसमें बच्चो difference खटाओगे 1 53 में से 1 4 से ऐ क्या मिलने वाला है? 49 आइन क्या मिले वाला 49 अब यहां पर बच्चों ध्यान से देखो डिफेरेंस यहां पर क्या मिले वाला जल्दी फटा-फट करो अब यहां पर देखो क्या मिले वाला 36 अब यहां 6 स्क्राइब कि रहा है कि आधाएब ऑब निकारे लगा यह प्लस इवें काई स्क्राइड करोगे यह मिलेगा इसमें जो है बच्चो यहां बच्चे जैसे ही square करेंगे उनको क्या मिलने वाला है 230 230 मिल जाएगा और 230 देखेंगे कहीं भी option में नहीं है इसलिए बच्चों इस पेपर में इस question का answer क्या होना चाहिए नानापदीश ठीक है नानापदीश ठीक लगा लो सभी बच्चे नानापदीश चलो next question बच्चो 43 पे आते हैं 43 questions जो बहुत ही अच्छा questions है 43 चलो अब इसमें आप मैं यही फिर बता रहा था अगर question में कुछ नहीं आता तो गैपिंग निकालना ठीको question में यहां से यहां गैपिंग क्या चलेगी ठीक है यहां से यहां यहां से हां गैपिंग क्या होगा यहां से हां गैपिंग क्या होगा यहां से हां गैपिंग क्या होगा यहां बहुत जादा दूर गैपिंग में भी नहीं जाना जैसे ही दो तीन जाओगे तुमको लाजिक मिलने लगेगा ठीक है जैसे ही दो तीन के तरफ हम लोग बढ़े लिए, 49 और 32, घटा तो यह 17 की gapping आने लगी, यहां पर 17, ठीक है, यह 17 की gapping दिख रहा है, और यहां पर बच्चों कितना की gapping दिख रहा है, 483, 34 की gapping दिख रहा है, मतलब 17 into जो है, इसमें add करते जाओगे, इसमें बच्चों क्या हो जाएगा, इसको क्या लिख सकते हैं, 17 into कितना 2, add करते होगे, यहां पर कितना, 17 into कितना 3, add करते होगे, 17 into कितना 4, add करते होगे, 17 into कितना 5, add करते होगे, यह add करते जाओगे, याद रखना, यह add होता जाएगा, सम मिलेगा, ठीक है, और यहां यह add होता जाएगा, अगले नमबर पर सम मिलता जाएगा, ठीक है, और और यहां से यहां भी देखो कि तुम जो है क्या हो जाएगा 17 यह 17 इंटू 5 यहां पर रिजल्ट हमको मिल जाएगा और रिजल्ट बच्चो जल्दी से फटा-फट काल्कुलेशन कर लो इसका रिजल्ट क्या मिलने वाला है ठीक है चेक कर लो जल्दी से 110 यह बच्चो जो है बी आप्षिन क्या हमारा हो जाएगा ठीक है अब सब्सक्राइब आप कोश्चों नमर जो है हम लोग आते हैं 44 पे बच्चे ध्यान दे 44 कोश्चन आचाई आचा सिरीज को देखते समय आप यह समझ में बच्चों को कंफूजन कर देगा कोश्चन अगर ध सबस्क्राइब मतलब यहाँ पर एक दिमांग बैठा लो कि दो सिरीज में ब्रेक हो जाएगा अब जब तक दो सिरीज में ब्रेक करना नहीं सीखो के तब तक के question नहीं लगने वाला है मतलब एक चल रहा है 20, 19, 17, 14 अब एक question mark मतलब एक सिरीज हम लोगों क्या बनानी है 20 की, अब एक बच्चो क्या बनानी है 19 की, और एक क्या बनानी है 17 की 17 आ जाएगा 14 आ जाएगा और इसके बाद क्या जाएगा question mark, ऐसे बच्चे बना ले ठीक है, ऐसे दो सिरीज में पहले break कर लो question को लगाने से पहले दो सिरीज में break करो यह ऐसे question बहुत असान होते है जैसे ही आप break करोगे, आप 14 बना लो जैसे ही break करोगा, आपको question मिले लगेगा यह बच्चो क्या हो जाएगा 20 हो जाएगा 16 हो जाएगा और यहाँ बच्चो कितना हो जाएगा माइनस 1 यह कितने की चल रही है कितने की चल रही है देखो- 2 माइनस-3 मतलब कि मिलने वाला है यहां से यहां जा रहा है यहां पर highest घ्रल दिया माइनस पूर से इंप कितना हो गया वैंट यहां पर कि माइनस टुव्ह और कितना हो गया माइनस 1 मिलें वाला एक plays सब्सक्राइब में जब सिरीश बहुत बड़ा होने लगे अखाज करके question mark जब दो देदेगा सब तो समझे लो कि और आसान कर दिया हमारे paper को ठीक है कभी कभी देता भी नहीं है तो दो देदेगा तो और आसान हो जाएगा हमारे लिए ठीक है तो इसमें क्या करना है दो आप्शन में भी आन चुला बच्छवाते हैं question number 45 पे question number 45 यहां पे question number 45 217 22 42 92 22 37.5 718.5 आ गया decimal मैं इसकी बात कर रहा था वही आ गया decimal number आ गया ठीक है decimal number आ चुका है आप इस question को कैसे लगाएंगे थोड़ा सा question जो है है अच्छा questions है बहुत सोचना पड़ेगा questions में चलो questions logic logic जोड़ो questions में कहां चलेगे divide करने से काम चलने वाला नहीं है नमबर में जब divide करोगे तो हमें साथ को एक number तो एक में divide करोगे तो यह fraction में जाएगा फिन बाइलू एक में जा रही है ठीक है इन बाइलू आगे पड़ा रही है लेकिन यह बाइलू fraction में जा रही है आप अच्छा पहले नमबर को ध्यान देना यहां से सिखो 27 और 17 के मैं बात कर रहा हूं से 17 इसमें से अगर इसमें मालो कि तुम divide करना चाहते हो क्योंकि fraction आने का मतलब भी हो गया तुम्हारा सब fraction से कभी fraction नहीं आएगा यह decent से कभी fraction नहीं आएगा कहीं न कहीं ऐसे decimal value का multiply हुआ है fraction value का multiply हुआ है जो integer में आगे जाके क्या दे दिया fraction दे दिया ध्यान से मेरी बात को संखे लो मैं किया बतारा हूं यहां पे कि यहां पर जो questions जारा है 27, 17, 20, 30, 40 सब ही number यहां तक बच्चों number क्या बना हुआ है इंटीजर बना हुआ है ध्यान से मेरी बात को संखे हं यहां तक integer बना हुआ है लेकिन आगे जैसे ही move कर रहा हो क्या हो जारा fraction हो जारा है जैसे ही आगे move कर रहा हो क्या हो जारा fraction हो जारा है ऐसे question को लगाते समय इस student एक चीज़ ध्यान देगा कि आइस में समझ लेगी कि किसी ने किसी fraction की multiply हुआ है जो भी fraction multiply वो fraction जो है 0 से 1 के भी value हो सकती है और 1 से बड़ा भी हो सकती है fraction जैसे वो 0.5 भी हो सकता है 0.6 भी हो सकता है या 1 1 by 2 भी हो सकता है 1.5 भी हो सकता है कुछ भी value हो सकता है वो question पर depend करेगा लेकिन इतना जरूर जान लो कि fraction की multiply हो गए इस question में ठीक है जिसे तुम्हारी आगी problem तो solve हो जाए कि fraction लेकिन आप देखो अब number में आप ये decide करना है कि इस question से इस question जाने में number हमारा बढ़ रहा है कि घट रहा है 27 27 से जैसे 17 जारे number मेरा घट रहा है लेकिन आगे जाने के बाद मतलब हमारा क्या हो जा रहा है number क्या हो जा रहा है बढ़ जा रहा है तुरंत पढ़ रहा है अगाटने का नाम नहीं ले रहा है लेकिन यहां से यहां देख रहा है इसका मतलब बच्चों ये हो गया है वह घटेगा कब तुमको fraction भी लाना है मतलब घटेगा कब जब किसी decimal का multiply हुआ है decimal number का वह भी number किसमे 0 से 1 के बीच में बच्चों multiply हुआ है तभी वह घट सकता है ठीक है वह number क्योंकि आगे जाके फिन बढ़ जा रहा है ठीक है और continue घटता तो दूसरा हो जाता concept लेकिन फिन आगे जाके पढ़ जा रहा है ठीक है तो आब ऐसे question को लगात है तो इसको बता सकते हो चलो 92 और यहां पर 923.5 और 718.5 जान देना कि गैपिंग ठोड़ा कम था इसलिए मैंने लिग दिया जिससे क्लियर बच्चों को दिखाए दे अब यहां पर 17 अब यहां से यहां जाना है fraction का multiply करना है अगर जब भी fraction की पहले 0.5 से multiply कर लेते हैं 0.56 में multiply कर लो आप ठीक है इसमें 0.5 से multiply करेंगे तो हम लोग का कितना आया इतना आ गया बच्चों यह आ गया ठीक है और यह आ गया और अब जितना आया है उसमें से इतने से माइनस कर देते हैं तो 3.5 आएगा 3.5 इतने से माइनस करोगे इतने से 3.5 3.5 मतलब इसको जरूरत है कितने की 3.5 की जरूरत है इसको कितने की जरूरत है 3.5 अब इस नम्मर का 0.5 into 7, 0.5 plus 0.5 into 7, क्या मिलेगा, 17 मिलेगा, अब ध्यान देना, अब नम्मर जो फ्रेक्शन वाली जो बैलू है, मैं यही समझा रहा हूँ, जो फ्रेक्शन वाली जो बैलू तुम देख रहे हो, यह अब बैलू जो है, क्या कर गए, increase कर गई, यह बैलू क् कितना मिला बच्चों, 17 plus 6, 23, यह क्या find करना है, wrong, wrong term, यह क्या है, wrong term, wrong term find करना, ठीक है, यह logic क्याmarket चलराए 23, यहाँफे 73, यह क्या आने यह लग रहा zeigen, 23 यहाने तो 23, 23, 23, इसमे 23 पे लगाओ, इसमे अघर 23 वाला इसको सही कर देगा, अच्छा यहीँ पे रांग तंग क के रूप मत जाना की option में जो यहीं पर रांग टर्ण करें और रूप जाए ठीक है आगे क्यूर बढ़ो कि देखो कौन सा रांग टर्ण बन रहा है आगे क्यूर बढ़ो चलो अब यहां 23 आगया और आगे बढ़ो फिन जो है अब यहां पर क्या करेंगे 1.5 1.5 प्लस 0.5 से फिन इंक्रीज कर दिये आगे बच्चों क्या हो जाएगा 1.5 इंटू कितना 5 तो देख रहे हैं 42 हमको मिल गया फिन आगे जा रहा है इंटू 2 प्लस 2 इंटू 4 फिन देख रहे 92 आगे आगे मिलता जा रहा है इसका मतलब बच्चों यह है कि 22 के जगे क्या रिप्लेस होना चाहिए 23 और आपसन में बच्चों क्या find करना है wrong term find करना है तो हमारा wrong term बच्चों क्या हो जाएगा 22 हमारा क्या हो जाएगा यही wrong term होगा और आप संद नहां पर लगने वाला है दी पर लगने वाला correct option तो दी आप्शन बच्चे सुधार कर लेगे दी आप्शन बच्चे सुधार कर लेगे correct कर ले डी आप्शन क्या होगा correct होगा चलो आप इसमें आते हैं question नमर 46 question नमर 46 बच्चे जब ध्यान से देखें question नमर 46 को इसमें क्या लाजिक चल रहा है questions में इसमील बैलू आ गई है और इंटीजर बैलू नहीं आई पहले पहली बैलू बस खले इंटीजर टाइप के फिन continue डेसमील आ गई ठीक है तो इसको सोचो questions क्या हो सकता है questions फिन continue जो है वैलू चल रही है continue एक बार बैलू क्या अच्छा यहां पर कामा कर लेना question में यह फिप्टी ती अलग है यहां पर 53 अलग है यह अलग है इसमें कामा कर लेका नहीं होंगे बच्चे इंट कोशन हमें कड़बड हो जाएगा यहां पर बच्चों इसको अलग कर लेना ऐसे है कामा तो यहां पर हम लोग देखेंगे 2 और 10.5 और तो दूर लिख जेते हैं इसको जिसके हमको समझ में आए 53, 265.5 और बच्चों यहां पर युक्तिया हो जाएगा 32.7.5 और 6640.5 6640.5 तो इस कोस्टन को लगाते समय बच्चे ध्यान दे ऐसे कोस्टन को लगाते समय यहां से यहां तुरंद डेसिमिल आया है अब तो यहां से यहां डेसिमिल आया तो इसका मतलब फिक्स हो गया है कि नंबर क्या है डेसिमिल नंबर जो है आया हुआ है तो वो जो है कहीं न क क्लेसे में पतला इस ने क्वात रहा है बढ़ता ही जा रहा है कि अब बढ़ रहा है ऐ mandar dedicate बच्चों को फाइंड करना है तो यहां पर बच्चों अगर हम लोग जो है मल्डिप्लाई अगर पहला टर्म असान फाइंड करना है तो दो से मल्टिप्लाई करो क्या मिलने वाला 53 मिल जाएगा और इसमें देखो के मल्टिप्लाई करो यहां पर बच्चों जैसे जाएंगे यहां पर जो है हमको मिल नहीं मिलेगा यहां पर रॉंग मिलने लगा यहां पर इसका कैलकुलेशन वन सी टू एट आने लगे जाए और आगे इस पर फिन करोगे यहां पर इंटू 5 प्लस ट्रe मिल यहां मतलब यह हमारा टर्म क्या हो गया रॉंग हो गया मतलब इस कट्चों को यह हो जाएगा चली इस फटा पर जलदी जैंसर दो जली फटा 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 एंसर दो कि यह कोश्चन हम लोग देखते हैं यह कोश्टन से जायव है कि रिपिटिंग लेटर करके कोश्टन है बच्छों यह इसमें दो ट्रिक्स चलते हैं जब कोश्टन आते हैं तो पहला दिमाग में एक इस पहला कोश्टन को लगाते हैं पहला कॉंसेट भच्छों यह दिमाग में लगाना है सोचना कैसे है कोश्टन को जो है पहले काउंड करना है इस स्पेस को भी काउंड करना है मतलब जो यह स्पेस कभी-कभी यह लाजिक मैक्मिम लगती है कभी-कभी नहीं भी लगता है तो दूसरा भी लाजिक काम करने लगता है उसके वह भी मैं पता जेता हूं मतलब बच्छों यह 15 है तो तो five five का बन सकता है ठीक है तो question पर depend करेगा हो सकता है को पेर पर काम न करें ठीक है तो तब दूसरा concept सोचते हैं तो सबसे ज्यादा कहां पर gathering यहां जो सबसे कम Gaping Laters की पिन यहां पर सबसे कम है यहां से Question सोचेंगे जहां पर सबसे नज्दीक later होगा जादा संच्या होगी वहां से सोचना शुरू करें अगर वहां से सोचना सुरू करेगा को Wasnam Division इन की दो check कर जाओ सभी आपको मिलेगा एक sequence मिलना चाहिए एक कोस्टन में जैसे एपी चल रहा है तो एबी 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 अगर एबी सी का आडर चला तो एबी सी वी सी एपी सिक्वेंशियल आडर को फॉलो करना चाहिए ठीक है यह चीजे ध्यान देना चाहिए कोस्टन में पहला यह कंसे ध्यान दो जो अभी मैं बताया कि पहले है काउंट करो नीबर को कभी कभी फ्राइम नंबर आजातें सेवेंटीन टाइप का ठीक है तो उसमें लाजिक सुका नहीं काम करता है ठीक है कभी-कभी ऐसे नंबर आ matin करदेताए लेकिन answer कभी बच्चों का same आएगा चाहिए किसी भी लाजिक से लगा लो answer तुम तो गलत नहीं मिलेगा answer same मिलेगा ठीक है answer same मिलेगा चलो सोच लो question को खरो जया किरो जो गर रहा तरो गह किसी बचल ध्यान दो यहां पर अगर हम लोग जो है लेटर में भरना शुरू करें देखो क्या आता है तो यहां से भरना शुरू करेंगे तो वहां से अगर हम लोग इस्टार्ट करते हैं तो सोचो यहां पर कैसे हम लोग इस्टार्ट करेंगे C, B, T, B, C ठीक है और यहां से भच्चे ध्यान देंगे C, B, D, B, C P, T, D, B, C C, D, D, B, C D, B, C और C, B, D, B, C C, यहां भरो, यहां भरो कोशन को सही जा रहा है, सही एक कोशन C, B, D, B, C फिन यहां से बच्चों क्या होने लगता है, D, B, C C, D फिन यहां पर D, B, C चलने लगेगा C, D के बाद फिन क्या चलने है, D, B D, B, C जो की इसमें है नहीं, उससे कोई मतलब नहीं है अब एक आडर हमको क्या मिला हमको यहां से आ A, यहां से, यहां C, B, D, B, C D, D, B, C यहां पर C, B, D, B, C C, D C, D, D, B, C अब पर फिन क्या मिले हम वहला है, D, B, C फिक है, तो यह देख रहो हमको काम करने लागा मतलब आएंसर, C, D, B C, C और यहां पर क्या ने लगेगा हमको जो है B तो आप्शन में क्या है, C, D, B, C, D C, D, B, C, D आप्शन क्या मिलेगा, B वी आप्शन क्या हो जाएगा, बच्छों, करेक्ट हो जाएगा ठीक है, तो ऐसे कोर्शन को लगाते समच्छा यह कोर्शन तो तुम्हारे में बहुत बड़ा आडर में जाके मिला है कभी-कभी पेर 3 का मिलने लगेगा पेर 5 का मिलने लगेगा ठीक है पेर जितना छोटा पेर मिलेगा कम नंबर का मिलेगा, उस पे पहले यूज़ कर लेना ठीक है लेकिन इसका मिल नहीं रहा दो इसलिए बड़ा पेर मिला और यह छोड भी दिया यहां पर चोड़ने का मतलब यह नहीं कि गलत है आगे तुम भरते जाओगे साथContin का ओगया यहां संहां तुमको क्योंकि इसके बाद dybc है तकीं इसके बाद dybc ज़ये सफी आड़र चाहिए और ऐसल भी क्या हो गया और चल यह और और यह 9 अ्य क्या हो गया क्यों नकर्छे कंड और चलों सेली क्रीण खूट्ष्वार्च्षैन है तोटी एट पॉर्टी एट पॉस्टन ठीक है ज्यान दो चोड़ने से कुछ इस एलमेंट का फाइदा हो रहा है यहां पर यहां पर टेन है उच्छा गया है इसमें फेक्टर क्या हो जाएगा तो सिक्स इंटू टू फेक्टर हो जाएगा इस इंटू टू आग सिक्सिंटू इंटू जाएगा यहां पर इसके पास ले जाओगे यह हो जाएगा इस अ मतलब यहां पर सीन 6 मिल रहेंगो यहाँ पे 5 x 2, 5 x 5, और यहाँ पे 5 x 4, और 3 यहाँ पे 5 x 4, यहाँ पे 2, एक 5 इसके साथ जाएगा, यहाँ पे इसका मतलब 10, 10 मिल रहे है Q, और यहाँ बच्चों क्या मिल रहा है, 6 Q मिल रहा है, मतलब question क्या हो गया हमारा, 3 x 6 x 12, अगर इसका करोगे ते कितना आने वाला है result, 216, और इसके पावर 216 के पावर 1 x 3, क्या आने वाला है बच्चों, 6 अगया, अब यहाँ पे क्या मिलेगा, फिन Q भी किहाँ पे कर देगे, कितना मिल जाएगा, 2, 2 x 20, 2 x 25, ठीक है, यहाँ 25 बच्चों, यह क्या हो जाएगा, 10, 10, 10 का Q, into कितना C, कितना result आया, बच्चों, 10 आ गया, यह हमारा result सही, एक करेक्ट सही, ठीक है, अब जो है, यहाँ पे result क्या मिलने वाला है, 2 x 4 x 64, 2 x 4 x 64, QB, Q region क्या आने वाला है, मतलब यहाँ पे बच्चों क्या हो जाएगा, 8 option, 8 option correct, 8 option क्या हो जाएगा, correct हो जाएगा, चलो, अब हम लोग next question, हम लोग के next question की तरफ बढ़ते हैं, अब हम लेटर भी है, अच्छा, ऐसे question को लगाते हैं, समय सबसे पहले बच्चे ज्यान देख को चुप गिया है, 25, 26, 26 question चुप गिया है, आदे भी नहीं, एक नच्छे कलम जो, और जो, जो, question हुआ है, जब कम्टूटर सेशन है, जब करेंगे जब करेंगे जब अलफाबेट और नमस दोनों का अगर यूज करने लगे question में, तो पहले सबसे पहला काम है, कि तुम नम्मर वाले को पहले काम कर लो, ठीके नम्मर वाले पर अगर तुमको असान लग रहा है, नम्मर वाले काम कर लो, तुम जब असान लगा है अगर मालों यहाँ नम्मर वाले आसान समझ में तो जल्दी आ रहा हो तो नम्मर वाले पर काम कर लो, जब नम्मर वाले पर बच्चो मों काम करनाया स्टार्ट रोगे, तै आफ यहां देखोगे, कि क्या मिले वाला है, यहां पे बहुत आसान question है यह, अभी यहां पे देखो के 4, 4 plus 6, ध्यान देंगे बच्चे, क्या मिलने वाला है, 4 plus, 4 plus 6, plus 2, क्या मिलने वाला बच्चो 12, बहुत आसान जा रहा है, 18, 18, अब नीचे देखो के 36, 36 प्लस 38 क्या मिले प्लस 2 क्या मिले वाला 76 मिलगा इसी तरह बच्चों यहां पर भी ऐड कर देंगे 29 प्लस 2 यहां पर क्या मिले लगेगा अब यहां लेकिन 49 मिल गया 49 तो मिला यहां पर लेटर में आप क्या देख रहे हैं यहां पर कंडिशन क्या रहा है यह 49 तो मिल गया अब यहां पर 49 दो जगा आपसन में एक यहां भी है और यहां भी है और यहां भी है यहां भी है अब यहां ध्यान देना यह भी इतना गैपिंग है यहां भी गैपिंग वन की यहां भी गैपिंग वन की यहां भी सम्में गैपिंग वन की है गैपिंग वन की तो दूनों में लेटर से difference ऐसे देखेंगे हम लेटर से बसको difference देखना होगा इस question में तो आप ख्यान से देखना जो है अभी इसमें और इसमें आप समें तुमको अगर difference देखना होगा तो A, B, C, ठीक है यहां से दो B, D, E, F, G, S, I, एक continuous letter चला है N, O, P, M, N, N, O, P, अगर इसको मैं रखता हूँ तो यहां पर गलत हो जाएगा, O, P, रखने के देखने के पुरंत एक question क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा इसलिए हमकी इस option को आगे क्यों बढ़ाना चाहेंगे, D option हमारा क्या हो जाएगा? बच्छो, correct हो जाएगा इस D option क्या हो जाएगा? इस D option क्या हो जाएगा? इस D option क्या मिलेगा? correct मिलेगा इस D option क्या जाएगा क्या जाएगा? इस D option क्या हो, जाएगा इसमें बच्छो यह question था, इस answer यहीं है, answer सही है, यहाँ पे figure नहीं आपाया है जाएगा, इस जाएगा तर्की, इस D option की बनाते है और यहां पर ऐसे बना देए और टी एच नुट कले में से 9 50 14 18 और यहां पर 6 3 और यहां पर question marks 5 5 8 6 और ठीक है जब वह यह है अब ऐसे question mark को लगाते समय जो है बच्चे काती है ऐसे question को लगाए यह figure वाले question मतलब यहसा भी इस करेंगे अगर इस तरीके से जा रहे है center element में हमारी बात नहीं बन पा रहे center element में अगर एकका position का इससा position पहले लिख लेगे सबका पहले position लिख लेगे इसका position को लोग देखते हैं कि 19 हो जाता है और इसका position फूर हो जाएगा alpha-batch 123 forward order इसका बचको 11 हो जाएगा इसका अब इसका यूज़ करना है position यूज़ करना है यह number बढ़ा है इसका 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 रिलेस्टन मिल गा है 99 x 3, 57 57, 9 multiply गरोष में 8 x 9 minus 72 minus 58 एसका इसका रिलेस्टन मिल गा तक इसका आएगा इसका बढ़ा है इसका रिलेस्टन कि तलब कर दो इसका रिलेस्टन कि तलब चालो इसका रिलेस्टन मेंगा 8 x 9 माइनस 50 यहां बतो जाए 8 वंकु 9 minus 15 करेंड़ 72 माइनस 50 यहां पी क्या मिला वाला है यहां पी डिया है रहमको 7 और कि ये लाजिक नमारा काम कर रहा है इसके मारिक प्रॉटلة करो, इसको करो, 57 उतना ही मिलेगा, जितना ही इसके पोजिशन में इसके क्या च जो मॉzahlु파र कर दो शुर्म राफ्सियां यहां थे गोप्स 14 2 0 अब यहां फिर मीलाजी के इसको एक राफ्समाई लेते और बच्छो क्या हो जाएगा 11, 11 इंटू किसना है, तब यहां पे किसना, 40, 30-A is equal to 11-A, यहां बच्छो क्या दिलने लगेगा हमको, 11 minus हो जाया, 11-A, 11-A is equal to 22, एक इपर टू कितना 22 अपान कितना 11 क्या आवच्छों तू मालें और आप्शन कौन को सही बिला जी जी अप्शन सब्सक्राइब ठीक है तो बच्पर ये जो है रिज्मिन का इस्पर्शन पार ठीक है इन नेक्स पार्ट मोग और देखेंगे भी मैस के अभी ये पटी कोर्श आप जाएगा और जो भी डाउट्स है और भी पूस्टन को लेके जाएगा वाच्पर के मैसेज करो आपके जरू आपके जाएगा इतना ही रहेगा